बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। मैं सूरज राज आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र Bsc 2nd year में है तो हम लेके आए बॉटनी का थर्ड पेपर है। ये राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी के लिए important question देने वाला हूँ। अवध यूनिवर्सिटी जो फैज़ाबाद में अयोध्या में है, तो ये लगभग में 10 से 15 क्वेश्चन के बीच में ये क्वेश्चन होंगे। इन क्वेश्चनों को याद करके आप 85% प्लस लाएंगे, मतलब कि 2022 के आप टॉपर बनने वाले हो। यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। जी हाँ, जो क्वेश्चन बता रहा हूँ यही पेपर में छप रहे हैं, बाकी कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपसे वादा कर सकता हूँ कि आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है। याद रखना इस बात को, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देना है। और हाँ, एक हमारा न्यू चैनल हमने जो ओपन किया है, अभी हाल ही में लॉन्च किया है, उसका नाम है khiladi Bhaiya xyz। उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, प्लीज़ यार उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए, थोड़ा सा सपोर्ट आपकी ज़रूरत है, ठीक है। उस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेंगे जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखा है। और उसका जो गिवे है, गिवे हमने लगाया है, गिवे प्लान, तो उस पर भी आप भाग ले सकते हैं, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ठीक है। सबसे ऊपर ही लिंक है, आप उसको जो आके सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और साथ ही साथ गिवे में भाग ले लीजिए। यहाँ बात करने वाले हैं पहले क्वेश्चन को आप क्या याद करेंगे। पहला क्वेश्चन आता है रसारोहण। रसारोहण की क्रिया विधि को याद कर लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। इस क्वेश्चन पर अपने बुक नोट्स गैस पर जो भी आप तैयारी कर रहे हैं उस पर टिक लगा लीजिए। और उसके बाद में आपको टिक लगाना है नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जिसे कहते हैं माइक्रो और माइक्रो तत्व, जिसे हम ट्रेस और ट्रेसर के नाम से भी जानते हैं। इन दोनों में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद में आता है जल संवर्धन। जल संवर्धन के बारे में आप याद करके जाएंगे। जो जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ एक बॉक्स में बंद कर रहा हूँ, वही पढ़ना है, बाकी कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यही पेपर में आपके छप रहे हैं क्वेश्चन, याद रखना है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जल का अवशोषण कैसे करते हैं। पौधों में जो जल का अवशोषण होता है वो किस तरीके से होता है, ये आप याद करेंगे। पौधों में भोज्य पदार्थों का संवहन सिद्धांत, आप ये देख रहे हैं कि भोजन पौधे अपना भोजन किस तरीके से बनाते हैं उसके बारे में आपको देखना है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि जो विसरण है और परासरण है, इन दोनों में आप अच्छी तरीके से अंतर देख लेना, मतलब इन दोनों की परिभाषा को आपको याद कर लेना है। फोटोसिंथेसिस is most important है, प्रकाश संश्लेषण इसे बोलते हैं, प्रकाश संश्लेषण इज मोस्ट इंपोर्टेंट। उसके बाद में बाष्प उत्सर्जन। देखो बाष्प उत्सर्जन दो प्रकार का होता है, एक होता है खुला रंध्र द्वारा, एक होता है बंद रंध्र द्वारा। इन दोनों को अच्छी तरीके से पढ़ लेना है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है जो पेपर में आपके छपेगा, ठीक है। और जैविक बात किसे कहते हैं, जैविक बात को भी आप अच्छी तरीके से याद कर लेंगे। नीचे हम जाएंगे कि एटीपी का निर्माण कैसे होता है, तो एटीपी के निर्माण को याद करेंगे। बाकी जिसको मैं बॉक्स में बंद नहीं कर रहा हूं उस क्वेश्चन को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद में आता है सी थ्री प्लांट और सी फोर प्लांट में चक्र और कैल सी थ्री चक्र भी बोलते हैं इसको, इसके से कैल्विन चक्र के नाम से जाना जाता है। इसको भी आप मोस्ट की इंपॉर्टेंट की संज्ञा देंगे क्योंकि ये पेपर में छपेगा। उसके बाद में आता है श्वसन। पौधे के श्वसन किस तरीके से होता है, दो प्रकार के होता है, एक होता है अनॉक्सी श्वसन, एक होता है ऑक्सी श्वसन। अनॉक्सी और ऑक्सी दोनों प्रकार के श्वसनों को अच्छी तरीके से पढ़ लेना है क्योंकि ये पेपर में आपके छपने छप रहा है और छपने वाला है, या ऐसे कह सकते हैं, ठीक है। तो याद रखना, आप अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना है, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है। देखिए यहाँ बोला गया है ग्रोथ हार्मोन्स, जिसे हम पादप गति हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। ये तीन हार्मोन्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक होता है इथाइलिन, एक होता है ऑक्सीजन और एक होता है जिब्रेलिन। ये तीन जो हार्मोन्स के मैंने आपको नाम यहाँ एक्सप्लेन किए हैं, इन तीनों के बारे में लिख लेना क्योंकि ये क्या होते हैं पौधों में ग्रोथ उत्पन्न करते हैं। मतलब छोटा पौधा है तो यदि हम इसका उपयोग करेंगे इनका, तो हम इन हार्मोन्स का यूज किया जाएगा पौधों में तो बहुत जल्दी वो वृद्धि होगी और वो बड़े हो जाएंगे। यहाँ देखिए बात की जाए, ये क्वेश्चन आप देख रहे हैं हाइड्रो कार्बोहाइड्रेट्स क्या होते हैं, इसके बारे में आप पढ़ के जाएंगे। उसके बाद में पादप वसाओं के, पादप जो पादप में जो वसाओं के प्रकार होते हैं और प्रॉपर्टीज होती हैं, गुण होते हैं, उसके बारे में याद करेंगे। प्रोटीन्स की संरचना के बारे में पढ़ के जाएंगे। और ईसी कोड क्या होता है, ईसी कोड को आप पढ़ेंगे। लिपिड्स और वसा में क्या अंतर होता है, ये आप अच्छे तरीके से पढ़ के जाएंगे, लिपिड्स और वसा के बारे में। ओके, उसके बाद में कोएंजाइम क्या होता है, कोएंजाइम को सहएंजाइम के नाम से भी जाना जाता है। ये एंजाइम के भाग होते हैं, कोएंजाइम, सहएंजाइम, एपोएंजाइम, देख रहे हैं एपोएंजाइम, ये एंजाइमों के भाग होते हैं, उनको मतलब प्रकार होते हैं, उसके बारे में आप अच्छी तरीके से याद कर लेंगे। ओके, इंसुलिन हार्मोन बंद को छोड़ देना। एंजाइम का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन, हम नाम पद्धति के बारे में याद करके जाएंगे। और साथ ही साथ आप ये देखेंगे डीएनए आरएनए में अंतर, ठीक है, डीएनए आरएनए में अंतर। ओके, देखो हाइड्रोपोनिक्स क्या होता है, इसको आप याद करेंगे। और न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड में अंतर, ये इज मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके पेपर 2022 के लिए, जो भी अयोध्या यूनिवर्सिटी से है, याद कर रखना मेरे बेटा, इन क्वेश्चन को आपके पेपर में छपेगा। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला, ध्यान से देख लो मेरे दोस्तों, आप सभी मेरे दोस्त हैं, ठीक है, समझ रहे हो ना, तो आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करेंगे। यहाँ बोला गया है बिंदु स्राव क्या होता है, उसको देखेंगे और अंतः शोषण के बारे में याद करेंगे। कैम सी ए एम चक्र जो होता है, कैम चक्र क्या होता है, अब इसको याद करेंगे। इमर्सन इफेक्ट और रेड जो कह सकते हैं रेड ड्रॉप के बारे में, इमर्सन इफेक्ट क्या होता है, रेड ड्रॉप क्या होता है, इसके बारे में याद करेंगे। मुंज की परिकल्पना क्या होती है, मुंज की परिकल्पना के बारे में भी आप याद करके जाएंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में आता है बीज अंकुरण क्या होता है, बीज अंकुरण के बारे में आप पढ़ेंगे। उसके बाद में आता है नीचे नाइट्रोजन चक्र क्या होता है, नाइट्रोजन चक्र को आप याद करके जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद में आता है वस्त्रीकरण क्या होता है, वस्त्रीकरण की परिभाषा को अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर देना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके पेपर में पूछा जाएगा। और उसके बाद में आता है ट्रांसपोर्ट सिस्टम, आप जानते हैं इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम के बारे में, ये भी आप एक बार पढ़ के जरूर जाएगा। फोटो कह सकते हैं रिस्पेरेशन, रिस्पेरेशन का होता है, फोटो रिस्पेरेशन के बारे में पढ़ के जाएंगे। और प्रो एंजाइम, प्रो एंजाइम पढ़ के जाना है, ये एंजाइम के टाइप होते हैं। और प्रेत फिट सिद्धांत मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑक्सो एंजाइम, ये एंजाइम के सब प्रकार होते हैं, एंजाइम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के लिए और वो छपेगा छपेगा। उसके बाद में डी जेड डी एन ए की संरचना, बी डी एन ए की संरचना, ठीक है, ये चीज़ आती है। एम एस एम और आर एन ए जो होते हैं, एम आर एन ए बगैर मैसेंजर आर एन ए जिसे कहते हैं, ट्रांसफर आर एन ए होते हैं, इनके बारे में आप पढ़ेंगे। लास्ट में ये जो क्वेश्चन आप दे रहे हैं दीप्तकालिता फोटो प्राइमेटेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप करेंगे। टाइप तीन टाइप के होते हैं, एक होता है शॉर्ट डे प्लांट, एक होता है long day plant, day natal plant. ये तीनों प्रकार के प्लांटों को अच्छे तरीके से पढ़ लेना है क्योंकि ये पेपर में आपका छप रहा है। ओके, उसके बाद में आता है वर्ण विगलन क्या होता है, उसके बारे में पढ़ लेना है। और उसके बाद में आता है लास्ट में ये क्वेश्चन दूंगा आपके लिए, मोस्ट इंपोर्टेंट की संज्ञा दूंगा इसको, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसे कहते हैं ग्लाइकोलाइसिस। तो ग्लाइकोलाइसिस के बारे में आप देखेंगे और ग्लाइकोलाइसिस जो होता है वो रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंतर्गत ही आता है, वो आपको वहाँ रखेंगे। और जीव अंकुरण क्या होता है मैं ऊपर बता चुका हूँ। क्रॉस चक्र यदि आपने नहीं पढ़ा है तो ये पढ़ लेना, बस इतना ही क्वेश्चन देखना है। 2022 के पेपर में यही छप रहा है, बाकी कुछ नहीं है। आप 2022 के एग्जाम में 85% प्लस लाएंगे हर एक पेपर में, तो मैं आपसे वादा कर सकता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई वादा नहीं है।
अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना और हाँ, जो khiladi Bhaiya xyz Youtybe channel है उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.